रवनीत सिंह बिट्टू हमारे साथ हैं। आज लोकसभा में ऐसी क्या बातचीत हो गई कि आप और कांग्रेस और आप और चन्नी एक दूसरे के आमने सामने हो गए?
नहीं, बात वहाँ पे मेरी और चन्नी जी की नहीं थी, बात वहाँ सच्चाई और ईमानदारी की थी। जब वो बात ये कर रहे थे भी यहाँ पे पहले अंग्रेज राज करते थे, गोरे राज करते थे और आज भी सत्ता में है, वो रंग बदले हैं और वो गोरे बैठे हैं। तो मैंने उनको कहा भी आप थोड़ा ध्यान दीजिए भी गोरा कौन है, गोरे आपके लीडर हैं। rahul gandhi जी वहां पे बैठे थे, भाई गोरे हम हैं जो आपके लीडर हैं, जो आपकी पार्टी में गोरे हैं। तो इस पे
आपने सोनिया गांधी का नाम भी लिया।
मैंने नाम भी लिया, तो बिल्कुल रिकॉर्ड में है, उसमें कौन सा कोई झूठ है, मैं तो उनके सामने ये बोल रहा था। और दूसरी बात, उन्होंने मेरे, क्योंकि मुझे ये पता था भी एंड पहले एक ही चीज़ है उनके पास, वो बोलेंगे भी आपके दादाजी सरदार बेअंत सिंह जी ने, आप उधर बैठे हो आज बीजेपी में, वो तो कांग्रेस में थे जब उन्होंने कुर्बानी दी, शहादत दी। पहली बात मैंने कही, सरदार बेअंत सिंह जी किसी के थे, वो देश के थे, पंजाब के थे, वो कांग्रेस या किसी पार्टी के नहीं थे, उन्होंने कुर्बानी देश के लिए हुई। और इन लोगों को मैं कहना चाहता हूँ, अगर ये आज राजनीति में हैं और आज अगर ये जिंदा हैं, चाहे कांग्रेस वाले हों चाहे कोई हों, जितने भी यहाँ पे एमपी हैं, ये आज पॉलिटिक्स भी तभी कर रहे हैं अगर सरदार बेअंत सिंह जी की कुर्बानी थी, आज जिंदा भी इसलिए हैं पंजाब में अगर उन्होंने अमन चैन शांति लेके आए। और ये तीन, और दूसरी जो सबसे बड़ी उन्होंने गुमराह करने की बात कही, जिसमें माननीय हमारे पीयूष गोयल जी ने भी खड़े होके, हमने भी एकदम रिटेलिएट जवाब दिया। उन्होंने कहा भी एनएसए है जो, वो बीजेपी गवर्नमेंट ने चार किसानों पे लगाई है, वो बिल्कुल एक चन्नी जी इस फ्लोर को और कांग्रेस पार्टी बिल्कुल बहुत गलत यूज़ कर रही थी एक इंटरनेशनल, क्योंकि parliament में एक एक्सीएम बोले, इंटरनेशनल मैसेज वो देने की गलत कोशिश कर रहा था। भी एनएसए किसके ऊपर लगा है, जो चार देशद्रोही थे, जैसे अमृतपाल की बात करूं और उसके उसके जो सात लोग थे जो देश और पंजाब को तोड़ना चाहते थे, और ये किसानों को जानबूझ के किसानों का नाम लिए। तो जब हमने कहा भी इसका प्रूफ दो, यहाँ पे कौन से किसान हैं, किन किसान गांव का नाम बताओ, उनका नाम बताओ, तो फिर एकदम बैक बैक फुट पे आए और उसके बाद हाउस एडजर्न हो गया और उसकी बाद में उन्होंने बात नहीं की, कोई उसका वो जवाब, उनका नाम वो दे नहीं सके। और आज वो नहीं, सारी इंडिया अलायंस कांग्रेस पार्टी वो शर्मिंदा हुई। और तीसरी बात,
उन्होंने उन्होंने ये भी कहा कि अमृतपाल को भी हाउस अटेंड करने देना चाहिए।
अरे भाई इसका मतलब आप लोग क्या हैं, आप, आप क्योंकि बार बार उन्होंने कहा खालिस्तान का नाम उन्होंने जानबूझ के किसी भी तरीके से आज उन्होंने कम से कम तीन बार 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 खालिस्तान का नाम लिया, खालिस्तान का नाम लिया। तो ये पांच यहाँ से, क्योंकि इलेक्शन में बहुत बड़ा पैसा चंदा इनके पास खालिस्तान और किसान मूवमेंट के नाम पे ऊपर बहुत बड़ा फंड है जो कांग्रेस पार्टी को और आम आदमी पार्टी को सबको इकट्ठा होके मिला है, इसलिए आज ये उनकी बात सदन में कर रहे थे। तो आज लेकिन ये एक्सपोज हुए उसके ऊपर, क्योंकि ये लोग वो हैं, ये आज गरीबी की बात कर रहे हैं, एससी की बात कर रहे हैं, ये सबसे अमीर अगर कोई मुख्यमंत्री होंगे, दो तीन मुख्यमंत्री सबसे अमीर उसमें चरणजीत चन्नी जी हैं, जिसके इनका अगर आप जो एफिडेविट देते हैं इलेक्शन कमीशन में उसमें ही देख लीजिए सबसे ज़्यादा पैसा इन्होंने भरा होगा, इतने ये पैसे वाले हैं। और तीसरी बात मैंने वहाँ पे ये कही, ये नाम ले रहे थे अडानी अंबानी का, आज सबसे बड़ी डील कहाँ हुई है उनकी? तेलंगाना में। तेलंगाना में किसमें किसका सीएम है? कांग्रेस पार्टी का सीएम है। तो इसलिए हर चीज़ आप गुमराह करेंगे वो बर्दाश्त नहीं होगी। ठीक है, आप एक विपक्ष है, आपको बोलना, पर झूठ बोलने का बिल्कुल भी यहाँ पे कोई नहीं। और पंजाब को खास तौर पे आप भड़काने की कोशिश करोगे, चिंगारी लगाने की कोशिश करोगे, वो कतई भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आनंद पांडे, tv9 Bharatvarsh.